जय श्री महाकाल। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए जो है बहुत ही बेहतर लेके आए हैं। जैसे बहुत से भाई बहन को जो है मिर्गी का दौरा पड़ता है और वो किसी को बताना नहीं चाहते हैं, या उनके घर वालों को पता होता है, दवा करते हैं, धीरे धीरे अंदर अंदर दवा करते हैं, लेकिन वो क्या होता है, वो एक दूसरे को ये शेयर नहीं करना चाहते कि हाँ इनको मिर्गी का दौरा पड़ रहा है। तो उनको क्या होता है, परेशान होते हैं, दवा करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर किसी को भी कोई परे, किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम है तो बता देना चाहिए। ऐसा नहीं उसको छुपाने से उसको आराम नहीं मिलता है। अगर आपको कोई तकलीफ है, आप जब दूसरे को बताएंगे, डॉक्टर को बताएंगे या किसी को बताएंगे, तभी आपको उस चीज़ से जो है राहत मिलता है। जैसे आप समझ लीजिए, आपको बहुत लोगों को क्या होता है, मिर्गी का दौरा पड़ता है। जो मिर्गी का दौरा पड़ता है तो वो किसी को बताना नहीं चाहते हैं, शर्माते हैं कि अगर कोई जानेगा मुझे मिर्गी का दौरा पड़ रहा है। कोई होते हैं शादी ब्याह, तमाम प्रकार की तकलीफें होने लगती हैं उनको। तो दोस्तों, आज हमारा जो है एक आयुर्वेदिक जो उपचार बताएंगे मिर्गी दौरे में, जो मिर्गी का दौरा पड़ता है उनको आयुर्वेदिक उपचार बताएंगे, इसका मतलब कैसे ठीक किया जा सकता है। तो जो है अगर मेडिसिन आप ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं ले रहे हैं तो देसी उपाय हम बता रहे हैं। जिनके पास मेडिसिन लेने के लिए जो है पैसे नहीं हैं वो घरेलू उपचार कर सकते हैं, उनको फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, आज हम बताना चाहेंगे अरकरा, अकरा <clears throat> जो है ये अकरकरा, इसका नाम है अकरकरा, अकरकरा, ठीक है। मैं आराम से बोलूँगा जो आपको समझ में आए। तो अरकरा जो है 100 ग्राम ले लीजिए। उसके बाद पुराना जो है, पुराना गांव में अक्सर पुराना सिरके, सिरका जो होता है, सिरका रखे रहते हैं, वो पुराना जो है सिरका उसको भी ले लीजिए 100 ग्राम। दोस्तों 100 ग्राम जो है अकरकरा और 100 ग्राम जो है पुराना सिरका, दोनों को आप अच्छी तरह से एक पात्र में अच्छी तरह से घोल के मिला लीजिए अच्छी तरह से। उसको मिलाने के बाद आपको करना क्या है दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारा चैनल आप सब्सक्राइब कीजिए। जो भाई हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। और जो है जो भाई सब्सक्राइब के लिए उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे, क्योंकि जो हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं ये हमको प्यार देते हैं, आप लोगों का प्यार मिलता है। हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं, आपका नोटिफिकेशन आता है हमारे पास, हमारे भाइयों का प्यार मिलता है कि हाँ हमारे भाई ने हमें हमारे लिए प्यार दिया है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो मिर्गी मिर्गी की चिकित्सा कैसे की जाए। तो इसका क्या है, अरकरा, अकरकरा जो है, अकरकरा, अकरकरा इसको 100 ग्राम लेना है, 100 ग्राम जो है पुराना सिरका। दोस्तों दोनों को अच्छी तरह से मिला लेना है। जब आप मिला लेंगे तो उसको क्या करना है, अच्छी तरह से जब मिला के घोट लें, उसके बाद क्या शहद मिला के, शहद पाँच ग्राम डेली उसको खाना है, शहद मिला के उसको घोटना है। तो दोस्तों क्या करना है आपको, पाँच ग्राम डेली जो है सुबह खाली पेट जो है सुबह प्रातः एकदम उसको जो है <clears throat> चाटते हैं, पाँच ग्राम मात्र उसको डेली चाटना है। दोस्तों आप निश्चय ही जो है इसका लाभ उठाइए और इसका फायदा। ये दोस्तों विधि नंबर एक था, मैं एक विधि नंबर और दूसरा बता देता हूं आप लोगों को। बच बच होता है बच का चूर्ण, उसका चूर्ण बना लो। एक ग्राम बच का चूर्ण प्रतिदिन शहद के साथ चाटने से ऊपर से दूध पिए तो इससे भी मिर्गी जो है रोग जो है समाप्त हो जाता है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए जो आज था देसी उपचार, तो दोस्तों ये था। आप हमारे चैनल पे बने रहने के लिए प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपना प्यार दीजिए और भगवान आपका जो है भला करे। जय श्री महाकाल, जय माता दी। दोस्तों आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे, आपने हमारा वीडियो जो है देखा और समझा तो बहुत अच्छी बात है। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। जी धन्यवाद।